Hey everyone, welcome to Unacademy and I hope you are doing absolutely awesome. उम्मीद करता हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं हूँ आपका दोस्त, आपका एजुकेटर Aman Sharma, आप लोगों के लिए आज के टॉपिक ऑफ द डे के साथ। दोस्तों, आप लोग Google Maps का यूज़ करते हो, है ना? आप सब लोग Google Maps का इस्तेमाल करते हैं जब आपको एक जगह से दूसरी जगह जाना होता है, जिसके अंदर आपको पूरी मैपिंग मिल जाती है, किस जगह पर क्या है, कितनी दूरी है, जिससे आपकी लाइफ बहुत ज़्यादा आसान हुई है। कभी सोचा है कि स्काई का भी अगर Google map आ जाए? इसी तरीके से एक नाइट स्काई के Google map जैसे स्ट्रक्चर को तैयार किया गया है। एक telescope ने Australia के अंदर डिस्कवर किए हैं over a million of new galaxies, जिसकी वजह से एक तरीके का एटलस क्रिएट हो गया universe का। हम लोगों ने एक एटलस बना दिया है। टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, Unacademy की कॉम्बैट सीरीज में एनरोल करना बिल्कुल मत भूलना। Six of December eleven A M बेहतरीन सीरीज है, यहाँ पे सारे सवाल हैं unique. And do not forget to use the unlock code that is A M A N S Y T one zero when you are subscribing for the Unacademy's Combat. And आप प्लस सब्सक्रिप्शन की तरफ भी आगे बढ़ सकते हैं, जहां पर आप लोगों के लिए बेहतरीन कोर्सेज अभी भी वेट कर रहे हैं। देखो हुआ क्या है, देर इज अ सैटेलाइट जिसका नाम है Australian square kilometre array pathfinder. इसको ए एस के ए पी भी बोला जाता है। ये एक बहुत ही पावरफुल सैटेलाइट है। It is operated by Australia's CSIRO, जो कि Australia की साइंस एजेंसी है। इसने अराउंड अ मिलियन गैलेक्सीज को 300 घंटे तक रिकॉर्ड किया है। ये पहला अपने आप में स्काई सर्वे था जो इस telescope ने किया। इनिशियल रिजल्ट्स को पब्लिकेशन ऑफ एस्ट्रोनॉमिकल सोसाइटी के अंदर पब्लिश किया नवंबर 30 के अंदर। ये जो सैटेलाइट है इसको अ डिकेड एगो 10 साल पहले डिज़ाइन किया गया था। It is located at 800 kilometre north of Perth. ये फुली ऑपरेशनल फरवरी 2019 के अंदर स्टार्ट हो गई थी और करेंटली ये पायलट सर्वे करती है स्काई के। स्काई को मैप करना, चीज़ों को फोकस करना, एस्ट्रोनॉमिकल डिस्कवरीज करना, ये ए एस के ए पी का बड़ा प्रोग्राम है। ए एस के ए पी का जो सर्वे है वो मेन मकसद है कि एक मैप क्रिएट कर रहा है, एक मैप स्ट्रक्चर क्रिएट कर रहा है, और उस मैप स्ट्रक्चर के साथ साथ it is also creating evolution of the universe. सारी गैलेक्सीज को ऑब्जर्व करने की कोशिश कर रही है और ये ये भी बताने की कोशिश कर रही है कि गैलेक्सीज के अंदर हाइड्रोजन गैस का कंटेंट कितना है, कितनी हाइड्रोजन गैस, और उसके हिसाब से उनकी एज भी कैलकुलेट करने की कोशिश की जा रही है। One of the most important feature is its wide field of view, क्योंकि यहाँ पर एक बहुत ही लॉन्ग पैनोरामिक पिक्चर्स ली जाती हैं स्काई की पूरी डिटेल के साथ।
जो telescope है वो यहाँ पर जिस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करती है, it is developed by CSIRO only. It is kind of a radio camera जिसकी मदद से हम लोग एक हाई सर्व हाई सर्वे स्पीड जिसके अंदर 36 डिश एंटीनाज हैं उनकी मदद से ले पाते हैं, और हर एक डिश एंटीना 12 एम का है इन डायमीटर। इस telescope की मदद से we are trying to observe the galaxy और सर्वे के अंदर 83% ऑफ जो हमारा जो अंतरिक्ष है, जो स्काई है, वो ये जो साइट है, जो ए एस के ए पी की साइट है वेस्टर्न Australia के अंदर, उसकी मदद से देखा जा सकता है। Just understand, 83% of the sky को ये सैटेलाइट देख सक, ये हमारी telescope देख सकती है। करंट सर्वे के लिए इसने नाइन जीरो थ्री, नौ सौ तीन इमेजेस को आपस में कंबाइन किया है, जिसकी मदद से स्काई का पूरा मैप क्रिएट हम लोग कर पाए हैं। जो rapid A S K A P continuum survey R A C S किया गया इस telescope की मदद से, ये बिल्कुल Google map की तरह है। ये समझ लो कि ये Google map है आपके universe का, where there are millions of stars like points and are there there distance galaxies. और वो ऐसी भी चीज़ें हैं जो अभी तक हम लोगों ने देखी नहीं और उनको मैप किया जा रहा है, उनको नेम दिए जा रहे हैं, उनके आसपास के डिस्टेंस भी आप लोग मेजर कर सकते हो। ये जो इमेजेस हैं जो telescope की मदद से ली जा रही है, they are taken on average deeper and have better spatial resolution as compare to जो अदर सर्वे हुए हैं पहले स्काई के। मेन मकसद है कि हम लोग इमेजेस जनरेट कर सकें जिससे जो फ्यूचर सर्वेज हो हमारे स्काई के वो आसान हो सकें। Further, the result of various survey undertaken under this particular telescope are being developed by square kilometre array, जो कि एक इंटरनेशनल प्रोजेक्ट है जिसका मेन मकसद है बनाना पूरी दुनिया की सबसे बड़ी रेडियो telescope को। गाइस, जो रिजल्ट है इस सर्वे के वो दो रीजन से हमारे लिए ज़रूरी हैं। पहला, जो टाइम यहाँ पर लिया है universe को मैप करने का, वो डेमोन्स्ट्रेट करता है that it is something that does not have to take years. ऐसा नहीं है कि कई साल लग जाएंगे हमें universe को मैप करने में। सेकेंड पॉइंट, जो डेटा यहाँ पर गैदर किया गया है, it is the it is with the help of surveys, जो कि एस्ट्रोनॉमर्स को हेल्प करेगा जब वो लोग अंतरिक्ष में जाएंगे स्टेटिस्टिकल एनालिसिस के अंदर, इवन गैलेक्सीज को मेजर करने में। और इसकी वजह से हम लोग इसकी मदद से ये भी अंदाज़ा लगा पाएंगे कि दुनिया में किस किस जगह पर लाइफ पॉसिबल है। तो अब जिस चीज़ को साल लगते थे अब उसको हम लोग कई दिनों में ही करने में कामयाब हुए हैं और एक बहुत ही सुंदर universe का स्ट्रक्चर हमें बनता हुआ नजर आया है। So this was a very big update for you guys. उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मज़ा आया होगा। मिलूंगा आपसे लोगों से अगले सेशन में। So love and peace from my side. Thank you for having me here guys and have a great day ahead. Bye bye, take care.